लेकर आई हूँ नई तरह की वीडियो जिसमें मैं आपको जो आपके एग्ज़ाम है थर्ड सेमेस्टर का General English का उसके बारे में बताऊंगी। इसमें क्या है कि मैं आपको वैसे मैंने एक्सप्लेन कर दिए हैं सारे चैप्टर्स और पोएम, थोड़ा थोड़ा मैं इसमें जो आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो previous yearquestions है उसको एक्सप्लेन करती जाऊंगी। आप साथ साथ में ही कैच करते जाना और अगर कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हो। सबसे पहले आएगा आपका रेफरेंस, जो season of mist and mellow fruit, fruitfulness, ये आपका आएगा ode to autumn. The, uh, above passage is taken from the poem, uh, Ode to Autumn. <coughs> Sorry, and it's taken from and, uh, it's written by John Keats. John Keats ने इसमें ऑटम सीजन को पर्सोनिफाई किया है। उन्होंने इसे एज पर्सन ही पर्सोनिफिकेशन दी है। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है कि क-, कोई थिंग है, कोई चीज़ है, हमने उसको पर्सनल एक किसी पर्सन के सारे ट्रेट्स दे दिए हैं उसको। जैसे एक पर्सन सोचता है, एक इंसान सोचता है, वैसे ही वो थिंग, वो चीज़ भी वैसे ही सोच रही है, वैसे ही काम कर रही है, वैसे ही एक्ट कर रही है। यहाँ पर उन्होंने, अ, जो ऑटम सीजन है उसको भी अलग-अलग तरीके से पर्सोनिफाइड किया है। सबसे पहले आ जाता है season of mist and mellow fruitful. Autumn season कैसा होता है जिसमें कि, अ, बहुत सारे वैरायटीज़ ऑफ फ्रूट्स होते हैं। जब, अ, फ्रूट्स पक गए हैं, वो बहुत पूरे भरे पड़े हैं, प्लम्पी हुए पड़े हैं सारे फ्रूट्स, वो लटक रहे हैं शाखाओं से। और ये सीज़न कैसे होता है, क्लोज बोसम फ्रेंड मीन्स जो, अ, सन है और ये सीज़न है, इन दोनों ने ये काम किया है आपस में मिलकर कि सारे फ्रूट्स फ्लावर्स पक जाएं। वहाँ जो किनारे होते हैं, थैश रीफ मीन्स जो कच्चे तिनकों वाली घास फूस वाली जो एक रूफ होती है, छत होती है, उसके ऊपर सारे ये लटक जाएं। दोनों ने कंस्पायरिंग, ये उन्होंने अलग-अलग figure, figures of speech use की है। मीन्स इनडायरेक्टली उन्होंने काफ़ी इमेजेस यूज़ की हैं जिससे कि वो अपनी बात बहुत अच्छे से बता सके। कैसे उन्होंने कंस्पायर मीन्स षड्यंत्र करना, कैसे इन दोनों ने मिलकर षड्यंत्र किया है ऑटम सीजन और सन ने मिलकर, ताकि सारे फ्रूट्स भर जाएं, सारे जो एज ऑफ थैच रूफ हैं वो अपने उनकी जो एज है, जो उनकी किनारे हैं, जो तिनके हैं, जो घास फूस वाली छत है, उनके किनारे इन चीज़ों से भर जाएं। तो ये उन्होंने षड्यंत्र किया है। सारे एप्पल्स को भरने का, उनको नीचे, आ, उस भरने से जब वो नीचे आकर बेंड हो जाते हैं, झुक जाते हैं, ऐसे झुकाने का ये सारा उन्होंने काम किया है इस सीज़न ने। और यहाँ पर मोस्ट मतलब एक जो ग्रुप ऑफ प्लांट्स होते हैं, कई तरह के जो बहुत संघने घने जो प्लांट्स का एक ग्रुप होता है, वहाँ पर ये सारे एप्पल्स, फ्रूट्स और ये, अ, फ्लावर्स, ये सारे ही बहुत अच्छे से भरे पड़े हैं, जूसी हुए पड़े हैं और इनको कभी भी तोड़ा जा सकता है। तो ये सारा षड्यंत्र, ये सारा काम किया है ऑटम सीजन ने और सन ने। तो इसके लिए बहुत अच्छे से उन्होंने जो कीट्स है अपनी पर्सोनिफिकेशन यूज़ की, अपनी फिगर ऑफ स्पीच यूज़ की है इस सारे के सारे पॉइंट में। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये पोएम आती है तो आप इसके रेफरेंस में लिख सकते हो। It's incredibly personal poem. Hughes wrote during Harlem Renaissance. The poet expresses how he felt like an unforget, unforgotten American citizen because of his skin colour. ये एक रिस्पॉन्स बैक है, एक रिएक्शन बैक पोएम है। सबसे पहले तो लिखा था वॉल्ट विटमैन ने अपनी poem I hear America, America singing, जिसमें उन्होंने अमेरिका की सारी अच्छी बातों को बताया था। उसके रिस्पॉन्स में ह्यूज़ ने ये पोएम लिखी थी आई टू सिंग अमेरिका, जिसमें उन्होंने जो ख़राब चीज़ें हैं अमेरिका की, जो डिस्क्रिमिनेशन है ब्लैक्स के साथ होता है, उसके बारे में सारा बताया था। तो ये आप अपने रेफरेंस में लिख सकते हो। अब आता है आगे एक्सप्लेनेशन, उसमें आप ये बता सकते हो कि आई सिट, एक दिन ऐसा भी आएगा जब वो, अ, इन वाइट्स के साथ बैठेंगे, सारे जो ब्लैक्स हैं वो वाइट के साथ बैठेंगे और किसी की हिम्मत नहीं होएगी ये कहने की कि जाओ खा-, किचन में जाकर खाना खाओ। तो ये आप अपना एक्सप्लेनेशन इससे, इसके रिगार्डिंग सब कुछ लिख सकते हो इस पैराग्राफ में। मैं इस पोएम के बारे में कुछ एक्सप्लेन कर देती हूँ, अगर आपको ये रेफरेंस में या क्वेश्चन आंसर में काम आ रहे हो तो आप इसको रेफर कर सक-, कर सकते हो। First published in 1926 during the height of Harlem Renaissance, the poem portrays America, American racism as experienced by black men. In this poem, white men deny the speaker a, a literal and metaphorical seat at the table. He, uh, however, the speaker asserts that he, he used just as much as part of America as are white people, and that soon the rest of the country will be forced to acknowledge the beauty and strength of black people. तो ये सब कुछ आप अपने एक्सप्लेनेशन में लिख सकते हो। इसके रिगार्डिंग कोई भी आता है आपका इस चैप-, इस पोएम से जो पैराग्राफ है तो आप ये एक्सप्लेनेशन लिख सकते हो, क्योंकि सारी पोएम में यही बात ही बार बार ही इसी को ही रिपीट किया जा रहा है, यही बात ही हो रही है। नेक्स्ट जो आपका question, explain vast collectiveness, it's taken from the poem Money Madness. In the poem Money Madness, the poet criticizes the rampant craving for wealth and worldly possessions at the cost of human values. This has seeped into individual lives and people have become dangerously, uh, obsessed with it. Money mad people have no regard for the spiritual side of life or for equalities such as sympathy, kindness and self-respect. ये आप बता सकते हो कि लोग पैसे के पीछे कैसे पागल हैं, उन्हें ना तो ह्यूमैनिटी लोगों में बची है, ना सिंपैथी बची है, ना काइंडनेस बची है। लोग बस एक दूसरे को मारने काटने पर ही हमेशा रेडी रहते हैं। Next, how is autumn personified in the poem Ode to Autumn? Autumn is personified in various human shapes. Keats has used a number of image, images to give the autumn a concrete shape of a person. He addresses the season autumn in a way of its, uh, as if it, it was a living person. Autumn as close bosom friends of maturing sun in In the form of a rural peasant woman who is busy during the harvest, a woman during, uh, doing the work of winnowing as a gleaner. Autumn season is personified as four different, uh, four di-, different guises corresponding to the different occupation of the season autumn. अलग-अलग तरीके से, चार तरीके से उन्होंने बताया है, ग्लीनर और रूरल पेजेंट और द क्लीन और द साइडर प्रेसर। लास्ट में the poet is speaking to autumn. Autumn is seen as unhappy man because it's deprived of beauty, beauties of spring. Last में ऐसा लग रहा है कि जैसे पोइट खुद स्प्रिंग सीजन से बात कर रहा है। तो अलग-अलग तरह से फोर, फोर टाइप्स की उन्होंने ऑटम सीजन की पर्सोनिफिकेशन अपने इस पोएम में बताई है। Next is how has the poem I to become a statement of racial discrimination. इसमें आप अपने आंसर में लिख सकते हो the poem, the poem chronicles an African American male struggle with patriotism in an age of inequality and segregation in the United States. The poem cleverly uses metaphors to represent racial segregation faced by African America during the early 20th century. The speaker presents a cry for equality and acceptance, and his words are a plea and a declaration for equality. Although the poem does not directly imply racism, the speaker's language suggests that he equates the kitchen to racial discrimination by American society. तो ये सब कुछ आप लिख सकते हो कि कैसे जो पर्सन ने डायरेक्टली तो नहीं बताया है पोइट ने कि वो इस रेसिज्म के बारे में बात कर रहे हैं, इनइक्वालिटी की बात कर रहे हैं, लेकिन जो वर्ड्स उन्होंने यूज़ किए हैं, जो जिस तरह की उन्होंने, आ, स्पीच यूज़ की है, जिस तरह के, आ, अलग-अलग मेटाफर्स यूज़ किए हैं, अलग-अलग तरह की इमेजेस यूज़ किए हैं, उससे पता चलता है कि वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन की बात कर रहे हैं और ये एक रिएक्शन बैक, उनकी रिस्पॉन्स बैक पोएम है। The two roads are the symbols of choices. कौन से दो रोड्स को जिस ऑथर ने सिंबलाइज किया है, जो हम चॉइसेस में कंफ्यूज हो जाते हैं, हमारी डिलेमा, हमारी कंफ्यूजन, उसके बारे में बताया है। और कौन सी रोड है जो बेटर क्लेम करती है, जो लेस टेकन रोड है वो according to author better claim करती है। Because it was grassy and had not worn off due to walking of the travelers. जो लेस ट्रैवल बाय जो रोड है, लेस टेकन रोड है, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव है, ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि उस पर ज़्यादा लोग नहीं चले हैं और उस पर वही लोग ही चलते हैं जो हिम्मत दिखाते हैं, जो कि अपने आप में विश्वास करते हैं, जिनको कॉन्फिडेंस होता है कि मैं अपना अलग से अपना रास्ता बना सकता हूँ, मैं कुछ स्पेशल कुछ अलग कर सकता हूँ। तो वो रोड जो है वो बेटर क्लेम करती है according to the author. What does sing American mean?
I too sing America means the poem expresses an unforgotten American citizen because of his skin color. He felt like as if, uh, everyone has forgotten him, everyone has, uh, not any value for him, but he too can sing for America. इसके रिगार्डिंग और जो भी आपकी बुक्स में दिया है या मैंने पहले भी आपको जो आंसर बताया वो सब कुछ आप इसमें लिख सकते हो। Next, how does Keats addresses autumn in the opening lines of the poem? Autumn addresses the autumn, uh, um, sorry, Keats addresses the autumn season as the close bosom friends of the maturing sun. It's a season of mist and mellow fruitfulness, and the autumn season is conspiring with the sun to lo- load and bless with fruit with the vines round the thatch haves run. ये सब कुछ आप अपने आंसर में लिख सकते हो। Discuss the place that money should have in our lives. Money should have only Money is, uh, valuable only to save us from eating dirt. Money should be ensured only to keep us alive and free from all kind of pains. The insane worship of, uh, money is only leading to the death of civilization. ये सब कुछ आप अपने आंसर में लिख सकते हो और अपनी बुक्स को भी रेफर कर सकते हो। Next, comment on the title I too. In the poem, the poet Hughes proclaims that he too is an American. Even though the dominant number of society are constantly pushing him aside and leading and hiding him and hiding him away because his skin color is black and he is an African American. So he is singing the song, he is telling the truth, he is saying that I too sing America, I too have feelings, I too, uh, feeling bad for the racist, for the racist thinking, for the inequality, for the injustice. ये सब कुछ आप अपने आंसर में लिख सकते हो।